समस्कार मैं विक्रम और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स नीज रदेश आजादी के जश्न को मड़ा रहा है हम भी आपको कुछ खाद दिखाने वाले हैं जो आपके कई रोगों से संबंडित हैं आपको बता देरा दानी लखनाओं में इवाइन टेज फीजियो थेरपियन रहाब सेंटर ने बिना दवा के कई गंभीर बिमारियों को ठीक किया है जिनोंने इस अमरिक महा उस्तों रक्षा बंधन के पर्व को लेकर शुब कामना संदेश भी दिया और ये भी बताया कि किस तरह से और बिना दवा के गंभीर से गं में कराने आये जिन्होंने इस तरह की समस्या से वो जूज रहे थे और आज उन्हें कि सेंटर में आने के बाद राहा कि क्या आप भी हैं रोगों से परिशान तो लखनव में डिवाइन टेच एन रहाब सेंटर कर रहा है बिना दवा के ही कई गंभीर बिमार्यों का इलाज आपको बता दे कि राजधाने लखनव के आश्याना में डिवाइन टेच रहाब सेंटर फीजो थेरपी कला के माध्यम से कई बिमार्यों को दूर कर रहा है और आम जन को राहत देने का कारिक कर रहा है डिवाइन टेच क्लिनिक के संचालक डॉक्टर पुनीत ने बताया कि क इस तरह से वहां फीजो थरपी के माध्यम से कई गंभीर बिमार्यों का इलाज दावे के साथ करते हैं और इसमें आम जन को राहत भी मिलती है इस विशय पर हमने आई हुए लोगों से भी बात की जिन्होंने बताया कि उनका experience क्या है कि इस बिमारी को लेकर वो इस सेंटर म में आये थे और कितनी राहत मिली अगर आप भी किसी बिमारी से हैं परेशान तो जरूर विजिट करें और अपनी बिमारियों के लिए डॉक्टर पुनित से चर्चा करें हंगामा टाइम्स ने उस दिव रोडिपोंग इतने से उसको करते हैं और जो टाइट बसंस हैं उनक सजरी हैं बचाने करने करने हैं यो तरिके से हमारे जो रेड की हड़ी के बीच में दिस्क होता है डिस्क बाहर निकल जाता है वो चीजह आ गई हैं में और बॉन के बीच का इसपेस बढ़ाते हैं जो दिस्क का दबाव है उस दबाव को कम करते हैं मैंडम के केज में भी L4, L5 और L5 SN के बीच में नस दब रही है उसको और हम कारोकर्टिक एज़ेस्मेंट करेंगे हम उसका ट्रेटमेंट करेंगे अराम से रखेंगे रिलाक्स को को वा इनसे चोड़ेंगे डिला मॲी और दिला हेए सिधी लीची आए कि हम कशी ultate का सिधी लीचा है। कोई भी हम अदिस्ली के कि लिए स्टॉइद के नहीं उसक है। तक पैसेंट बिना मेडिसीन के नहीं प्रफेन को रहें गोर है गोसा ठीक होते हैं… मेरा नाम कीरन भटनागर है, मैं काफी सालों से अपनी कमर के दर्द के लिए परिशान थी, अभी हमारा इसे पते चला कि मेरा L4, L5, S1 प्रोब्लम कर रहा है, तो मैं डॉक्ट सब के पास आई हूँ, और पहले दिन ही, जिस दिन में फर्स्ट मेरा एक्स्पिरेंट के लिए जिस दिन में आई थी, उस दिन मेरे दर्द काफी था, लेकिन 60% इमेडियेटली उसी देनी होजी आराम हो गया था, और मैं रेगले टीट्मेंट में हूँ, तो काफी अची थेरपी भी है, और डॉक्ट सब का बीईवियर भी बहुत अच्छा है, और यहां पर जितनी दव यह दूसरी थेरपी से पता चल गया था, कि यह वर्क करेगा? तो सिंस लास्ट एप्रॉक्स नाइन मन्त आयम सफरिंग, तो समबड़ी सजेस्टेट भी टूगो हीर, तो आई केम हीर, तो सरसे मिलाकात होने के बाद मेरे को हीत, और गेम टाइम, सारोली मेरे को चेक किया, और उसके बाद एक जो सजेस्टेट थेरपी है, वह हम कांटिन इसको फालू किया जा रहा है, तो नोट एप मोनोटोनस थेरेपी, डेवेसिस पे थेरेपी, क्या ट्रीट्मेंट आज रिक्वाइड है, प्रॉपर असेस्मेंट होता है, यह अभी क्या, परिवर्टन में पेन के अगर बात करूंगो, तो मेरा पेन 50-60% रिलेक्स है, जो मै कर्वेचर की बात से, तो मैं जब चलता था, तो मेरे को थोड़ा तेड़ा होके चलता था, अभी भी चला हूं, लेकिन अभी मैं यह फिल करता हूं, कि मैं 40% राइट चला हूं, ओवरा लेबरी एंवर्मेंट इस वेरी गूड, यहां पे जो स्टाफ हैं, वो बहुत अच् नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुनी चौबे, डिवाइन टच फिजो थरपी सेंटर सेक्टर एल आश्याना से, आजादी का अमरित मौहसो जो मनाया जा रहा है 15 अगस्त 2022 की आप सभी को तहे दिल से शुपकामना देता हूं, रक्षा बंदन के परपरस तहे दिल से श जोल्डर है, यह सब चीजों का इलाज बहुत ही आधुनिक तरीके से किया जाता है, जिसमें कपिंग ठरपी, कायरोप्रेक्टिक अजस्मेंट या फिर ड्राइन निदल ठरपी हम लोग यूज करते हैं, काफी दूर दूर से पेशेंट हमारे पास आते हैं, सबसे अची ची सबसे जादा अभी कायरोप्रेक्टिक अजस्मेंट का लोगों को लाहम मिल रहा है, क्योंकि जो लोग 5 महिने, 6 महिने से कमरदर से परशान है, डॉक्टर ने सरजरी के बोल दिया, दवाई खाखा करके परशान है, लोग इधर उधर भटक रहें, सरजरी कराने के बाद भी नहीं ठीक हो रहें, वो सारी पेशेंट अगर हमारे पास में आ रहें, तो बिना मेडिसिन के, बिना सरजरी के, और दो से तीन सिटिंग में उनको काफी आरा मिल जा रहा है, जिसका अभी ये कायरोप्रेक्टिक अजस्मेंट बहुत ज़्यादा चलन है, और हम इसके उपर लेते हैं, आलो और इंडिया में अभी हमारा, दो दिन पहले बॉंबे में वरक्शॉप था, जिसमें आलो और इंडिया से डॉक्टर साय थे, दो दिन बाद हम दिल्ली जा रहे हैं, दिल्ली में भी हमारा वरक्शॉप है, इसके हम इस्ट्रक्टर भी हैं, लोगों को डॉक ज्यादा कर रहे हैं नेग डॉप का यूज ज्यादा कर रहे हैं लॉकडॉण के बाद से लोगों का कमरदत की समस्षा काफी ज्यादा बढ़ गई है लैक ओफ नुट्रेश्टन है लोगों को अच्छा खान-पियान नहीं मिल रहा है जिसके वैसे उनको लाक ओफ हमारे पास आईए इस सब चीजों से अपनी मुक्तिप आईए और बेस नहीं आए